के शुरु में का अरे छोड़ी संवालके लगता है दो दो लड़कों को देख के छुरी के दिल के साथ-साथ पैर फिसल गया है अरे ना भाई दो लड़के देखने आये ना ये देख के उसका पैर फिसल गया होगा वहाँ बहुत अलग बात कई भहिय आपना जुबडा को बाद में देखे हूँ, पहले इस दूसरे लड़की को यहां से भगाना पड़ेगा आच्छो रिबाइट जी दादी यह हुआ खड़क कुछ दावार कांसी आगई इच्छा कभी जवाब नहीं, बिना किसी भेद भाव के दोनों का दिल रखा ताकि किसी को भी बुरा ना लगे बड़ी दिल वाली है यह इच्छा अरे लेकिन इन दोनों में से उसे जादा पसंद को नहीं कैसे पता चलेगा प्रेमी होगा और कॉन इतना रईस है हैंडसम है अरे हैंड़ का चल रहा है हमारे घर में तो बिजली की मोटर है और बोरिंग भी करा रखा है और पानी ऐसे आता है जैसे बाड आगी हो जोरी तू बता तुझे दोड़ों में से कौन पसंद है पहले यह पता कर लो कि सूपड़ा यहां क्या कर रहा है उसके बाद ही फैसला लोंगी तब तक हिनाटक चलने देती हुँ जी दादी मुझे दोनों पसंद है लेकिन शादी तो एक साही होनी है ना दादी जी फिलाल तो मुझे दोनों ही पसंद है अब जो भी लड़के इनने एक नजर में देखेगी वो तो इन दोनों के अपना दिल दे बैठेगी कि अच्छा तुए काम कर तुपले अंदर जा फेरा उसके बाद दूसरी नजर में देखके बता इन दोनों मुसे तरको जादा पसंद कौन है जी मैं तब भी दोनों ही काऊंगी तादी जी आपको तो पता है ना मुझे किसी का दिल नहीं दुखाया जाता और मुझे तो य इच्छा कितनी भोली है अच्छे लड़कों को देखके ये भी भूल गई इसकी याददास चली गई अरे बरदास तो मुझे भी ना हो रहा और इच्छा की गए इन दोनों से शादी करवाएं तो बावला हो गया है क्या दोनों से कैसे करेंग इच्छा की सादी अरे हाँ पताजी अब बिल्कुल ठीक कह रहे हो इन दोनों की ना अलग अलग शादी कराते हैं ताकि दोनों एक दूसरे की शादी में शामिल तो हो सकें मैंने सोच लिया है खुछ सोचा है इन दोनों में से किसी एक के साथ होगी इच्छा की सादी और इच्छा को इन दोनों में से क साथिया, साथिया छोड़े, बता, अब तु दोनों में से किस से पहले बात करना चाहेगी? जी दादी, मैं पहले इन से बात करो तो भबल इन दोनों को अच्छी जगा छोड़ा भबल, इन दोनों को अच्छी जगा छोड़ कर जा जाओ, छोड़ाओ तो प्रेम जी, अब आप सुनाओ क्या हालना तुमारा? अब पागल हो आप शुपड़ा तु यहांपर किसा आगया? अरे पागल मैं नहीं पागल तू होगी है, नागों के होतो है तो इंसानों का बिल बसाएगी हरे सुपडा मैं किसी से शादी नी करने वाली, मैं खुद किसी जाल में फस गई हूँ लेकिन तू तो कोई शडंतर नी करने वाला ना नहीं इच्छू, मुझे खुद मुख्या जी ने भेजा तेरी मदद करने को मदद? कैसी मदद? इस समस्या के एक ही हल है देख मैं तरसे शादी करने के लिए हाब होनुगा और अच्छा प्रेम जी आप कितने पड़े लिखे हैं अब बी अतक पड़ाओ जी वाह दो शब्द पड़े वो भी उल्टे एबी होता है और अनोने बी अतक पड़ा जी नहीं बी अमतलब बैसलर ओफ आर्ट्स वैसे इसने मेब करके रखा है मास्टर ओफ आर्ट्स अरे पता है बताया था इनोंने मास्टर है दरजी नहीं इनका कपड़ों का काम है ना जी अब आप जो भी समझ लें देख रहे है तादी कितना सब्य लड़का है यह कूट-कूट के शर्वो हया भरिये इसमें खांदानी रईस जो है और अपने जान पहिछान वाला है कलुट की इच्छ गर जाके रहे ही ना तो हमें पता रहेगा कि इच्छ के रहे हैं नगिर्ना सही क्या रहे है मुझे वह जादे बढ़िया लग रहा इच्छ के लिए और वैसे भी जो अजे है उसके बारे में रहे मा मा क्या है कोन है कहां से आया है कहां को जाएगा कुछ नहीं पता एक बात औरे मा उस वाले को सबल प्रबल लेकर लेकर हैं सबल की पसंद पर जाद बिस्वास्ना कर से के हम प्रिता जी सबल की पसंद इतनी भी खराब नहीं कि अरे नगीना यह तुझे नाखे रहा है वैसे मुझे भी अलड़का बड़िया लग रहा है बबल के लग रहा है तुझे अजीब लग लग रहा है अब इतना भी अजीब ना है चोड़ा मही रादी वो इच्छा को अब तक आजाना चाहिए था तो अहां तो मम्ता को भुला उसे बोल कि जा के देखे नादी में खुझ जाता हूँ मैं देखे आता हूँ ठीक है और बता नागिस्तान में सब कैसे हैं सब ठीक है तेरे माबापो तुझे बहुत याद करते हैं अलग से दूद नहीं उतरता उनके जब तक तरी याद में दो आसूना बहाले पूरा दिन बैठे बस यही सोच कर अपना जहर जलाते रहते हैं कि तुझे कुछ नहीं हो जाए याद तो मुझे भी उनकी बहुत आती है पर मैं अपना अभियान चोड़ कर तो नहीं जा सकती बबल जी आरहे है अब अनको पता एक तुमिज अच्छा लाग याद एक लिगा लेकिन कैसे बताएंगे जुप रहे है वियो जुख करना है वह मैं करूंगी किते मजा की है आप और क्या का एफ यही का कि यही का कि कि मैं जिस लड़की का हाथ पकड़ लेता हूं तो वह थम कर मेरी हो जाएगी जुख को उसके साथ तेकर मुझे पूरा क्यों लग रहा है बबल संभाल अपने आपको सच में चुमबक है आपके अंदर जो भी देखता है बस वही थम जाता है कि टाइम प्राइब चलने दो ला हमारा वक्त और सांसे तो जैसी थम सी गई है इच्छाँ अपबल जी आप कब आया है जब तुम्हारी सांसे थम्य हुए थे अब अगर सांसे आगए तो चलो वह दूसरा अज़ार कर रहा है अजी उसकी जरूरत नहीं है अब तादी ने बोला है ओ ठीक है आप यहीं रहिए बे थुड़ी देर में आती हूं कुछ खाने पीने के चीए तो बोलीजे मैं चलो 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 चलती हूं चलती हूं चल्दी स चलो बेले यह बबल ची को क्या हो गया है कहीं कि इससे ने कुछ कह तो नहीं दिया इने चलो जी मैं आई यहां सुप्रा अरे चिर्मिरी चिर्मिरी तुम यहां क्या कर रहे हूं? सुप्रा तुम्हें जल्दी कुछ करना पड़ेगा मैं कोशिश तो कर रहा हूं कोशिशे काफी नहीं है सुप्रा इन घरकवालों को वो दूसरा रड़का पसंद आ रहा है अगर एक बार इच्छा की शादी उस लड़के से तैह हो गई ना पहर हम कुछ नहीं कर पाएंगे आम यह जल्दी से कुछ करना होगा सुप्रा तुम अपनी शक्तियों का इस्तिमाल करो क्योंकि इच्छा की शादी सिर्फ और सिर्फ तुम से होनी चाहिए चिर्मरी मुझे एच्छू के लिए बहुत बुरा लग रहा है वो एक अच्छी अभियान पर है मुझे सही नहीं लग रहा कि मैं उसे दोखात है सही और गलत का चुनाव वो लो करते हैं जिनके सामने ये दोनों परिस्यत्या हो लेकिन जहां जुनाव दो गलत चीज़ों की पीच में होना होता है वहाँ ये देखा जाता है कि नुकसान कहां कम होगा अब अगर इच्छा की शादी तुम से नहीं होई तो उस दूसरे नड़के से हो जाएगे करको उसका रास खोलेगा और उसकी चान पर आफ़त आजाएगी सोचो सूपरा अगर उसकी शादी तुम्हारे साथ हुई तो उस रक्षित रहेगे मैं जानते हैं सूपरा तुम्हारे दिल में इच्छा के लिए वच्छा के लिए वच्पन सही ए खास जगे है और अभ्यां तुमसे शादी के बात भी तो जारी रख सकती है कौनसा तुमसे मना कर दोगे हाँ, बात तो सही है तुम्हारे तो इतना सोचो मत, जाओ, इच्छा के बदद करो ओके, मतलब ठीक है ठीक है एक बार इच्छा के शादी सूपरा से हो गई ना तो वो अपनी कहस्ती में इतनी वियस्त हो जाएगी कि उसे इस अभ्यान का समय ही नहीं मिलेगा फिर तो ये अभ्यान खतम नहीं है अरे दादी जी क्या नहीं मिलता लंडन में सब कुछ मिलता है सब कुछ मैं सोच रहे कि नेक्स चाम आएगा तो आपके लिए बॉड़ी मालिश का एक ऐसा तेल आएगा कि आपका जॉइंट पेन बिल्कुल ठीक हो जाएगा और फिर आप जितना भी दोड़ो हालत खराब नहीं होएगा हाँ अरे आदत तो हमारी दादी की आज भी कोई खराबना है बस जोड़ो के दर्द की वज़े से कभी-कभी चाल तेड़ी हो जाती है भाई लेकिन जोड़ो का कुछ कर भी तो नहीं सकते है जोड़े तो उपपर वाला बना की भेजता है वेल, मिस्टर परबल मैं नेक्स टाइम जाएगा तो आपके लिए कानों की दवाई भी लाएगा अरे उससे भी कुछ नहीं होगा भाई को दवाई लेने के लिए के लिए बाई को जमाई सुनाई देगा भाई जमाई लेंगे और सो जाएंगे दवाई वैसे की वैसे पड़ी रहाएगी वेल, दवाई तो हम भी डाल सेके उसके कान में इदा जी यह तो मैंने सोच यह नहीं सोच? लिख लेता हूँ लिख ले? अच्छोरा, कितिनी तकलीफ उठाने की कोई जरूँता है इसी सब चीज़े तो यहाँ भी मिल जावे है एक सिकना एक स्कूज मी एक अरजन कॉल है और मैं बात कर आता है अलो इसे, कैसा लगा आप सब को यह लड़का? मैंने तो बहुत अच्छा लगा बच्चा नहें, समझदार है और मुझे तो दोनों मैंसे यह अच्छा लगा भाई, पिताजी भी वह ही बोल रहे है ठीक है यह छोरे के साथ इच्छा की शादी पक्की कर देते इच्छा, हम सब ने तेरे लिए लड़का फाइनल कर लिया है तू पक्का उसके साथ खुश रहेगी अधर भूमिदेफ लगता है यह लोग मेरी शादी करवा की मानेंगे अरे उसकी तो चिंता नहीं कहरे आप उन पुलिस का संभाल लेगा और तुरा पाइसा भी जल्दी लोटा देगा ठीक है? तो चाचु में रखता है तू? हाँ मैं तू यहां इतनी जोड-जोड से बाते कर रहा है घर में कोई सुन लेता तो? यह सुना तो नहीं ना तो चिला मत शांती से बात कर और वैसे भी तूने मुझे यहां पर बुला कर जो आसान तखाया ना उसको चिला कर उतार मत वरना तू जानती है ना मैं कितना कमीना है वो तो तू है मगर एक बात बता तू तू तो जेल से छूट चुका है ना फिर यह कौन लोग तेरे पीछे पड़े अरे जेल से छूटानी है रे इस बार पुलिस को चूना लगा के भागाया मैं तू भी ना चल अब अंदर चल तेरी शादी जो पक्की करनी है उस लड़की से और एक बार तेरी शादी उस लड़की के साथ हो गई उसके बाद उस इच्छा को इतना दूर लेकर जाना कि दुबारा कभी वो वापस ना सके लंडन से अरजिंट कॉल था प्रेम को नया टेंडर मिला है अरे वाँ यह तो बड़ी खुसी की बात है हाँ दादी जी देखिये ना एक दूसरे से मिलते ही अच्छी खबर मिलने लगी अगर दोनों की शादी हो जाएगी तो खुश्यों की मारिश होने लगेगी मैं तब पहले से ही कह रही थी कि इच्छा और प्रेम की जोड़ी सबसे अच्छी रहेगी पर मुझे तो अजेजी साथ पसंद है अरे छोरी प्रेम में के बुराई है है पिता जी ऐसा ना पता चलेगा आप पुलिस को बुलवाओ वो अपने आप पता लगा लेगी कि इसमें क्या-क्या बुराई है चुपकरो जी वो प्रेम बहुत अच्छा लड़का है एक बार इच्छा प्रेम को जान तो ले एक बार दोना आपस में बात कर ले वक्त बिता ले उसके बाद देखना इच्छा को भी प्रेम अच्छा लगने लगेगा नगीना बिल्कुल ठीक कहरी चुरी एक मरता प्रेम से बात तुक कर ले दादी मुझे लगते मुझे आज़ाई जी से शादी कर नी चीए कि इतने सुल्जें हुए है अच्छे है दिल्बिन का बहुत साफ है आप मेरी शादी ही से करवा दो अरे लेकिन एक मुझा तो प्रेम जी को भी मिलना चीए ना अरे बबल जी ये कोई मेले में बंदूग से गुबारे पौन ने आये जो इन्हें भी मुझा मिलना चीए चोरी को मेला याद आगया वो सकता है इसको अपने मावाब भी आदागय हो अरे इससे तो बंदूग भी याद आ गई है कहीं इसका बाप उडाकू तो ना है ने ने मुझे तो नहीं लगता इक्छा की पिताची डाकू तो नहीं हो सकते इक्छा इतनी प्यारी है उसके माता-पिता भी प्यारे ही होंगे अरे इच्छा अब तुम्हें और कुज आदा रहा है अपने घर के बारे में अगर आ रहा है ना तो शादी का चाप्तर यहीं क्लोस करते हैं तुमारे माता-पिता से मिलते हैं नहीं बबल जी वह मेला तो मैंने आप क्या टीवी पर देखा था डादी इससे कहो ना कि अमसे शादी करने है में डीकिन हम गुटे हैं अब किस फाली डह उदर की बात बंद कर钟 अरे साप बता जे सबको के हम्वेत से जाच पर अक्के लेके रहे है इस इस भी भी हमें प्रेम जादा पसंद है एक बार तू प्रेम से बात कर ले, बात करने में तो कोई परिशाणी ना है ना? अगर फिर भी समझ में ना आया, तू मना कर दियो ठीक है दादी, चलिए जा चो रजा, बात कर ले अरे वही एच्छा तो इंसानों से वहां दोस्ती करने गई थी, पर अब लगता है कि ये इंसान इस ते विष्टेदारी जोड़कर ही मानेंगे अर्षाणी पाता है मैं आज तक बहुत सारी लग्या देखी तो बदल के देखते हैं क्या लड़की? नहीं, अपनी पसंद, क्या पता? अपकी पसंद बहुत अजीब हो पर आप तो मुझे बहुत अच्छी लगी जी पर मुझे तो अज जाई जी बहुत पसंद आए पर आप मेरे बार में एक बार ठीक से सोची तो सही का माल करता हैं अप अगर मैं अच्छे से सोच पाती तो मेरी याददाश नी वापिस आ जाती आप अपने बारे में खुद सोचीए एक बार हमारी शादी हो जाने थे फिर तुझे ऐसी जगा ले जाकर छोड़ूंगा पिर तु सोच सोच के परिशान हो जाएगी के यहां से वापस कैसे जाऊ क्या बात है आप तो सोचने लगे अच्छा है सोचीए सोचीए आपको अच्छी लड़की मिल जाएगी अगर बबल जी को मेरी थोड़ी सी भी फिकर है तो जब मैं इस लड़की का हाथ पकड़ूंगी तो वो जलेंगे और मुझे जरूर रोकेंगे देखती हूँ बबल जी मेरी शादी करवाना चाहते हैं कि नहीं अब आप क्या सोच रहिए यही कि आप बहुत अच्छे है जितने ही शान दिखते हैं उससे ज्यादा नटकट है और मज़ा किये तो इतने है कि मैं क्या कहूँ नशे खूपिया बहुत है आप में एक लिए खूपिया ओप भी आप देख आप एक लिए जिसे तो आप देखते हैं